Hey guys, welcome back to Learn With Rajani. तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब एकदम अच्छे हैं और एग्जाम की प्रिपरेशन जोर शोर से कर रहे हैं। एक चीज मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगी कि high court ldc के फॉर्म भरना शुरू हो गए हैं 22 अगस्त से और 22 सितंबर तक आपके फॉर्म भरने हैं। आप लोग लास्ट डेट का वेट ना करें, आप जल्दी से जल्दी अपना फॉर्म भर दें। अगर आपको फॉर्म भरने से रिलेटेड कोई भी समस्या है, कोई भी कंफ्यूजन है फॉर्म भरने से रिलेटेड, आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसमें आप डायरेक्ट मैसेज करें और हम आपके मैसेज का जवाब देंगे, आपकी समस्याओं को दूर करेंगे। मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ा रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं सिर्फ यहाँ पर फॉर्मेलिटी ही कर रही हूँ या फिर मुझे व्यूज लेने हैं या फिर मुझे सब्सक्राइबर्स लेने हैं। नहीं, मैं ये चाहती हूँ कि हर एक बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्व हो जो high court ldc की तैयारी कर रहा है। और मेरे जो एक्सपीरियंस है, मेरा जो अनुभव है या मेरा जो नॉलेज है इस भर्ती को लेकर, वो मैं आप तक पहुंचाऊं और आपकी हर एक समस्या को दूर करूं। तो अगर आपको फॉर्म भरने से रिलेटेड कोई भी समस्या है, आप Telegram ग्रुप में जाकर डायरेक्ट मैसेज करें, हम आपको उसका जवाब देंगे। उसके अलावा मान लीजिए कई बार होता है कि चैट से हम आपको जवाब नहीं दे पाते हैं, फिर चैट में कई चीजें क्लियर नहीं हो पाती हैं। अगर आपकी समस्या जेन्युइन है या फिर आपकी समस्या बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल है तो मैं आपको एक नंबर दूंगी या फिर आपको वहां से Telegram से एक नंबर मिलेगा, उस नंबर के जरिए आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हैं और आपकी जो भी जेन्युइन समस्या है उसका समाधान होगा। उसके बाद आप अपना फॉर्म भरें, क्योंकि फॉर्म आपको बहुत ही समझदारी से लगाना है। सारी डाउ-, सारे डाउट्स, सारे कंफ्यूजन दूर करके उसके बाद में आपको फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म कैसे भरना है, वैसे तो मैंने वीडियो बना के आपको बता दिया है, कोशिश की कि आपके सारे डाउट्स दूर कर सकूं, लेकिन कई स्टूडेंट्स के बहुत क्रिटिकल समस्याएं भी हैं जो कि मेरे सामने आई हैं। तो आप Telegram ग्रुप में जाएं, वहां जाकर आप डायरेक्ट मैसेज करें और अपनी समस्या बताएं, मैं पर्सनली उनको पढ़कर आपको जवाब दूंगी। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज हमारा Noun Part 2। आई होप आप सबने Noun Part 1 देख लिया होगा। जिन स्टूडेंट्स ने Noun Part 1 नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप जाकर Noun Part 1 देखें, उसके बाद में इस वीडियो को कंटिन्यू करें। तो स्टार्ट करते हैं Noun Part 2।
Noun के यूजेस हम पढ़ रहे हैं। Noun Part 1 में भी मैंने आपको Noun के यूजेस बताए थे, नॉर्मल बेसिक चीजें बता के फिर Noun के यूजेस बताए थे। अब हम Noun के यूजेस ही पढ़ रहे हैं, तो स्टार्ट करते हैं। Dozens, dozen, sorry, dozen, gross, score, hundred, thousand, million, billion, weight, stone, pair, units, etcetera can be used in singular और प्लूरल फॉर्म। ये जो भी Noun है उनको हम सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म दोनों में यूज कर सकते हैं। ओके, ये जो भी Noun मैंने आपको बताई है वो सिंगुलर में भी यूज होती है और प्लूरल में भी। बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है, उसकी कंफ्यूजन दूर करो। We have bought two blank है पेन्स। यहां पर बताओ डजन आएगा कि डजन्स आएगा? देखिए वी हैव बोट टू, क्या आना चाहिए? डजन, टू डजन पेन्स। जब इनका यूज इस तरह से होगा टू डजन पेन्स, ठीक है, फाइव हंड्रेड, ठीक है, फाइव हंड्रेड रुपीज, फाइव हंड्रेड रुपीज नहीं आएगा, हंड्रेड में एस नहीं लगेगा, टू डजन पेन्स। नेक्स्ट है फाइव, फिर ब्लैंक है, ऑफ पेन्स वर स्टोलन, यहां पर फाइव डजन ऑफ पेन्स आएगा। ओके, यहां पर आएगा फाइव डजन ऑफ पेन्स। जिस तरह से हंड्रेड्स ऑफ पीपल होता है, जिस तरह से हंड्रेड्स ऑफ पीपल या हंड्रेड्स ऑफ बुक्स होता है, उसी तरह से five dozen of pens. Okay, आगे चलते हैं। Thousands of rupees have been distributed among the poor. गरीबों के बीच में थाउजेंड्स ऑफ रुपीज, हजारों रुपए बांटे गए, सही है। टू थाउजेंड रुपीज, अब यहां पर हम थाउजेंड में एस नहीं लगाएंगे, यहां पर थाउजेंड में एस नहीं लगेगा, थाउजेंड्स ऑफ रुपीज और two thousand rupees have been distributed among the poor. Two thousand rupees is a good amount. अब आप कहोगे कि मैम रुपीज तो यहाँ पर प्लूरल है, आपने सिंगुलर की तरह डील क्यों किया है? टू थाउजेंड रुपीज मिलकर एक अमाउंट बना रहे हैं, ठीक है, तो ये सिंगुलर है। टू थाउजेंड रुपीज एक राशि है, ठीक है, तो ये एक राशि है मतलब सिंगुलर है, इसलिए इसका यूज हुआ है। आगे चलते हैं। Sita has two pair of shoes, तो टू पेयर ऑफ शूज सही है और Sita has many pairs of shoes भी सही है, मैनी पेयर्स ऑफ शूज, ठीक है, और टू पेयर ऑफ शूज। अगर इनके आगे न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है टू थ्री फोर फाइव, तब इनका, इनको सिंगुलर फॉर्म में यूज करेंगे, जैसे टू डजन। ओके।
आगे है Sita has pairs of shoes, यहां पर भी पेयर का यूज सही है। पेयर्स ऑफ शूज का मतलब है बहुत सारे जूतों के जोड़े, लेकिन मैं यहां पर सीता हैज टू लगा दूं, यहां पर अगर मैं टू ऐड कर दूं तो टू पेयर्स ऑफ शूज गलत हो जाएगा, टू पेयर ऑफ शूज आना चाहिए, टू पेयर थ्री पेयर, ठीक है, टू डजन थ्री डजन और डजन्स ऑफ। ओके, आगे चलते हैं। The use of apostrophe with S is not correct in the case of non living things. Non living things के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स जो हैं उन नाउन्स के लिए हम अपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं करेंगे। It is restricted only to living things. अब अपोस्ट्रोफी एस का यूज कहां कहां करेंगे? सिर्फ living things, time, weight, distance, amount और पर्सोनिफाइड नाउन्स, उनके लिए ही अपोस्ट्रोफी एस का यूज होगा। काफी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं अपोस्ट्रोफी एस से, एस से बने क्वेश्चन। ओके, स्टार्ट करते हैं अपना। Ram's pen, a cow's milk, a woman's sari, ये क्या है? लिविंग थिंग्स है। ओके, पजेसिव केस में है। फिर है बॉयज स्कूल, गर्ल्स हॉस्टल। जब अब जब स्पेलिंग या किसी नाउन के लास्ट में हमें अपोस्ट्रोफी एस लगाना है और उसके लास्ट में ऑलरेडी एस है, तो हम अपोस्ट्रोफी एस को उस नाउन के एस के बाद लगा देंगे। ऐसे नहीं हो सकता कि बॉयज स्कूल गर्ल्स हॉस्टल, ये गलत है। Boys school girls hostel, pronunciation same होगा, बॉयज और अपोस्ट्रोफी वाला बॉयज सेम होगा, लेकिन अपोस्ट्रोफी मार्क लगा देंगे एस के बाद। ओके, फिर है Jesus sake, sorry Jesus sake Kalidas work works. Okay, तो जो, जो नाउन एस से जिनका एंड हो रहा है उनके लास्ट में जब हम अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे तो हम उस नाउन के लास्ट का जो एस है, नाउन का खुद का जो एस है प्लूरल नाउन का, उसके बाद हम अपोस्ट्रोफी टिक लगाएंगे, सिर्फ अपोस्ट्रोफी का एस नहीं लगाएंगे, उसी एस को हम अपोस्ट्रोफी एस मान लेंगे। आगे चलते हैं, गणेश बुक्स। अब यहां पर भी एस एच है, मतलब साउंड किसका आ रहा है? हिसिंग साउंड आ रहा है, से का साउंड आ रहा है, तो Ganesh books for conscience sake. Okay, फिर है योर्स फेथफुली देयर्स ट्रूली, ये पजेसिव प्रोनाउन है, तो पजेसिव प्रोनाउन में योर्स एंड देयर्स, इनके ऊपर हम अपोस्ट्रोफी का ये नहीं लगाएंगे। ओके, डायरेक्ट ही लिखेंगे योर्स एंड देयर्स। ओके, आगे चलते हैं, commander in chiefs orders, son in law's behaviour. अब देखिए, अगर कमांडर इन चीफ सिंगुलर में यूज करना है, ध्यान से सुनना, काफी इंपॉर्टेंट रूल है ये, okay. Commander in chiefs orders, son in law's behaviour सही है क्योंकि क्या है इनको सिंगुलर है। अगर हम प्लूरल में यूज करेंगे तो commanders in chief sons in law, okay. Plural form में हम चीफ और लो के अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाएंगे। अगर ये, ये जो नाउन है वो सिंगुलर होगी, कमांडर इन चीफ और सन इन लोज बिहेवियर, अगर सिंगुलर होगी तब हम अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, कमांडर्स इन चीफ गलत हो जाएगा, ओके। आगे है टेबल्स वुड, गलत है, क्यों? क्योंकि टेबल तो नॉन लिविंग थिंग है और नॉन लिविंग थिंग के लिए अपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं होगा। तो फिर नॉन लिविंग थिंग में पोजीशन बताने के लिए क्या चीज, क्या बताएं, रिलेशन या पोजीशन बताने के लिए किसका यूज करें, अब का यूज करेंगे। वुड ऑफ द टेबल, ये सही है। टेबल्स वुड को हम कैसे बोलेंगे, wood of the table, okay. Times march, time के लिए तो हम यूज कर सकते हैं। Times march, a rupee's worth, a night's journey, a 1 kilometre distance, a week's holiday, nature's law, earth's atmosphere, sun's fury, nature's love. देखो ये सन्स फ्यूरी, यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन है, इनमें पर्सोनिफाई किया गया है इनको कि सन का गुस्सा, तो सन आदमी थोड़ी है, लेकिन जो लिटरेचर के स्टूडेंट्स हैं वो समझ जाएंगे पर्सोनिफिकेशन एक फिगर ऑफ स्पीच है, ठीक है। जब हम आ, कुछ चीजों को आदमियों की तरह डील करेंगे, ठीक है, आदमियों की तरह डील करेंगे तो वहां पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा, पर्सोनिफिकेशन होगा। तो सन को एक आदमी माना गया है, एक ह्यूमन बीइंग माना गया, तो उसका गुस्सा, नेचर्स लव। लास्ट फिर है एट वंस विट्स एंड, ये क्या है, ये फ्रेजेस हैं। At a stone's throw, fix phrases में अपोस्ट्रोफी एस का यूज हो सकता है। Court's orders, at duty's call, ये सम्मानजनक सेंटेंस है, तो सम्मानजनक जो सेंटेंस है उनके साथ भी अपोस्ट्रोफी एस का यूज होता है। आगे चलते हैं। बोर तो नहीं हो रहे हो? अगर बोर हो रहे हो तो भी कोई ऑप्शन नहीं है, नौकरी लेनी है तो पढ़ना ही पड़ेगा, बोरियत वाली चीजें भी पढ़नी पड़ेगी, ओके। आगे चलते हैं।
Do not use double apostrophe. आपको डबल अपोस्ट्रोफी यूज नहीं करनी है। डबल अपोस्ट्रोफी, अपोस्ट्रोफी का मतलब है एक ही आदमी के लिए दो अपोस्ट्रोफी से रिलेशन नहीं बनाना है। कैसे? My son's school teacher's behaviour is not good. इस स्कूल टीचर के बिहेवियर को बताने के लिए हम किसका यूज कर रहे हैं? सन में भी अपोस्ट्रोफी लगा रहे हैं, जो कि गलत है। The behaviour of my son's school teacher, ठीक है, मेरे, मेरे बेटे की स्कूल टीचर का बिहेवियर, तो मेरे बेटे, मेरे बेटे की या मेरे बेटे के, यहां पर मेरे बेटे के के लिए एक अपोस्ट्रोफी हो गया और स्कूल टीचर का, ठीक है, स्कूल टीचर के लिए, के लिए भी हमें अपोस्ट्रोफी का यूज करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे? स्कूल टीचर के बिहेवियर में अपोस्ट्रोफी नहीं लगाएंगे। The behaviour of my son's school teacher is not good. लेकिन अगर बीच में एंड है, कंजंक्शन एंड है, तो एंड कंजंक्शन के दोनों तरफ जो नाउन है वहां पर दोनों नाउन के लिए अपोस्ट्रोफी एस का यूज हो सकता है, जो कि आगे मैं इसी वीडियो में आगे एग्जाम्पल में बताऊंगी। आगे चलते हैं। Two nouns in the possessive case denote plural form. Possessive case में जो दो नाउन हैं, ठीक है, वो क्या करती है? प्लूरल फॉर्म डिनोट करती है। When apostrophe with s is used with one noun it express singular form. देखो ध्यान से देखिए, अगर एंड है, बीच में एंड है, एंड से पहले और एंड के बाद दो अलग-अलग नाउन है, क्योंकि एंड का काम होता है, कंजंक्शन का काम है किसको, एंड का काम है दो नाउन को जोड़ना या दो सेंटेंस को जोड़ना। यहां पर दो नाउन को अगर एंड कनेक्ट कर रहा है, अगर लास्ट वाले नाउन के बाद में अगर एस है तब क्या होगा? और देखो सेंटेंस से समझो, Ram and Shyam's father is an honest person. देखिए ये एंड है, एंड के पहले राम, एंड के बाद में श्याम। अब सिर्फ श्याम में अपोस्ट्रोफी एस है, ध्यान से समझे, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग रूल है, सेंटेंस से ही हम समझ पाएंगे। तो Ram and Shyam's father is an honest person, पता कैसे चलेगा कि राम और श्याम के फादर इज एन, राम और श्याम के फादर के लिए इज का यूज क्यों हुआ है? इसलिए हुआ है क्योंकि राम और श्याम दोनों भाई हैं, तो दोनों भाई हुए तो उनके फादर सिंगुलर होंगे या प्लूरल? सिंगुलर होंगे। आपको कैसे पता लगा कि राम और श्याम दोनों भाई हैं? इसलिए पता लगा कि अगर वो भाई नहीं होते तो राम के बाद भी अपोस्ट्रोफी एस लगा होता, यानी राम के और श्याम के।
हम राम और श्याम के पिताजी ऑनेस्ट हैं, ठीक है, या फिर हम बोलेंगे राम के और श्याम के पिताजी ऑनेस्ट हैं। पहला जो सेंटेंस है राम और श्याम के पिताजी, इसमें राम और श्याम दोनों भाई हैं, उनके पिताजी, तो इज आएगा। दूसरा जो सेंटेंस है Ram's and Shyam's, it means Ram के और श्याम के फादर्स आर मीटिंग टुडे, पिताजी आज मिल रहे हैं, दोनों भाई नहीं हैं, राम के और श्याम के दोनों के अलग-अलग फादर हैं जो आज मिल रहे हैं। तो जब दोनों एंड के दोनों तरफ कोई नाउन है और दोनों में अपोस्ट्रोफी, अ, एस लगा हुआ है, तो जो यहाँ पे वर्ब आएगी प्लूरल, ठीक है। And Ram and Shyam last वाली नाउन के बाद अगर अपोस्ट्रोफी एस है तो नाउन, अ, वर्ब आएगी सिंगुलर। ओके, आगे चलते हैं। Anybody, nobody, everybody, somebody, someone, no one, everyone with apostrophe. तो ये जो नाउन है, ठीक है, इनको अपोस्ट्रोफी के साथ कैसे यूज करेंगे? ऐसे करेंगे, एनीबडीज वर्क, एवरीवन्स ऑनेस्टी। लेकिन अगर इनके बाद में एल्स लगा हुआ है, ठीक है, nobody else, someone else, somebody else, तब हमें अपोस्ट्रोफी का यूज करना हो तो हम नो वन के साथ यूज करेंगे कि एल्स के साथ यूज करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है। तो अगर इनके बाद में एल्स लगा हुआ हो तो somebody else is, nobody else is, okay. Else के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, नोबडी समबडी के बाद नहीं लगाएंगे, ओके, अगर एल्स है तो। आगे चलते हैं। Some uncountable nouns can be used in plural and singular sense with following words. कुछ अनकाउंटेबल नाउन्स हैं। कल मैंने आपको बताया था कि फर्नीचर, इंफॉर्मेशन, हेयर या फिर, अ, ज्वेलरी, ये क्या है? ये अनकाउंटेबल नाउन है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। लेकिन अगर इनकी काउंटेबल, इनको काउंटेबल बनाना हो तो नीचे जो कुछ स्पे-, अ, स्पेशल वर्ड्स हैं उनके साथ उनका यूज करेंगे। A bit of, an item of, a piece of, a kind of, a pile of, a type of, a sheet of, etcetera. Bits of, items of, pieces of, kinds of, piles of, types of and sheets of. अगर सिंगुलर है तो ए, इसका यूज करेंगे और अगर प्लूरल है तो इसका यूज करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, इंग्लिश का तो सबसे अच्छा फंडा है कि अगर आपको किसी रूल को याद रखना है उसके सेंटेंस को अच्छे से समझ लो और एक सेंटेंस याद कर लो बस।
वो रूल आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे, क्योंकि आपको वो सेंटेंस याद रखना है। खाते पीते उठते बैठते सोते जागते आपके दिमाग में बस वो सेंटेंस रहेगा ना, तो सेंटेंस जहां क्लिक होगा रूल अपने आप आप समझ जाओगे, क्योंकि रूल्स में हम उलझ के रह जाते हैं, सेंटेंसेस से सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं। ओके, एग्जाम्पल देखिए, ए पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। अब मैंने आपको ये कहा था कि इंफॉर्मेशन तो अनकाउंटेबल है, उसमें एस नहीं लगेगा, ओके, उसका प्लूरल नहीं बनेगा। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, एक दो स्टूडेंट्स के कमेंट्स भी आए थे कि मैम इसका अगर सिंगुलर या प्लूरल हमें, इसका अगर प्लूरल बनाना हो तो क्या करें। तो आप नेक्स्ट पार्ट में आपको ये भी सीखने को मिल रहा है। इंफॉर्मेशन तो एक इंफॉर्मेशन बतानी हो तो ए पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, बहुत, इसका अगर प्लूरल बनाना हो तो पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन, हम इसमें एस नहीं लगाएंगे, ओके, क्योंकि ये तो क्या है, अनकाउंटेबल है। Okay, all pieces of information, many kinds of furniture, furniture uncountable है, ओके, तो इसका प्लूरल बनाना हो तो many kinds of furniture. Two slices of bread, two slices of bread. A few articles of jewellery, jewellery uncountable है, लेकिन इसका, इस, इसके जो आर्टिकल्स हैं, ज्वेलरी से जो आभूषण बन रहे हैं, जो, सॉरी, ज्वेलरी जो है वो अनकाउंटेबल है, सारे आभूषण हो गए, ठीक है। लेकिन अगर हम पर्टिकुलर की बात करूं, ईयर रिंग है, रिंग है और चीजें हैं, उनके लिए अगर हम प्लूरल का बनाना चाहें, प्लूरल बनाना चाहें ज्वेलरी को, तो कैसे बनाएंगे? A few articles of jewellery, many articles of jewellery, okay. आगे चलते हैं, एक्सरसाइज ऑफ Noun. Noun की एक्सरसाइज मैं करवाऊंगी। आई होप आपको मैंने जो चीजें इसमें बताई हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। एक्सरसाइज करते हैं। जितने ज्यादा क्वेश्चन करोगे, मैं कह रही हूँ आपका टॉपिक अंगुलियों पे याद हो जाएगा, ऐसे ऐसे आपके टॉपिक दिमाग में बैठ जाएगा पूरा, जितने ज्यादा क्वेश्चन करोगे। Your scissors blank not very sharp. अब पहले मैं आपको टाइम दूंगी, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगी। बताओ इज आएगा कि आर आएगा, दिमाग में सोच लो फटाफट। योर सीजर्स, सीजर्स क्या है? प्लूरल है, प्लूरल Noun है, तो क्या आएगा? आर आएगा। Your scissors are, okay. His furniture blank repairing, need आएगा कि नीड्स आएगा? तो फर्नीचर क्या होता है? सिंगुलर होता है, ओके, तो यहां पर आएगा नीड्स, ना कि नीड, ओके। माय स्पेक्टेकल्स, चश्मा क्या होता है? आर मिसिंग आएगा कि इज मिसिंग आएगा? स्पेक्टेकल्स जो है वो प्लूरल में यूज होता है तो आर आएगा।
नेक्स्ट है a set of furniture blank ready to be sold. Furniture का एक सेट, ए लगा हुआ है आर्टिकल, मतलब सिंगुलर है, तो क्या आएगा? इज आएगा। ओके, आगे चलते हैं। फाइव सेट्स ऑफ फर्नीचर। अब देखो यहाँ पर तो फर्नीचर के आगे ए लगा हुआ था तो इज आया। फाइव सेट्स, तो यहाँ पर अब फर्नीचर के कितने सेट हो गए? पांच। तो प्लूरल के लिए क्या आएगा? आर आएगा। इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है। ओके, गुड न्यूज। अब आप सोचोगे यार एस लगा हुआ है तो वर कर देता हूं, ये सोचोगे ना। न्यूज जो है वो दिखने में तो प्लूरल है लेकिन सिंगुलर नाउन है। ओके, तो good news was received by him. Next है forty blank are grazing in the field. तो क्या आएगा? शीप आएगा कि शीप्स आएगा? शीप आएगा। क्यों? क्योंकि ये ऐसी नाउन है जो सिंगुलर और प्लूरल में सेम रहती है, स्पेलिंग में चेंजेस नहीं होता। शीप सिंगुलर में भी शीप का यूज करेंगे और प्लूरल में भी शीप का ही यूज करेंगे। नेक्स्ट हर ब्लैंक है नीड्स कटिंग, तो हेयर आएगा कि हेयर्स आएगा? हेयर आएगा। क्यों? क्योंकि हेयर का हेयर्स नहीं बनेगा, हेयर्स गलत हो जाएगा। हेयर जो है वो सिंगुलर नाउन में ही यूज करेंगे, हेयर को सिंगुलर नाउन में ही, माय हेयर इज, ठीक है, हर हेयर इज सो ब्यूटीफुल। आगे चलते हैं। Your fives and sixes blank alike. बताओ, कई लोगों के तो समझ में नहीं आएगा ये सेंटेंस। तुम्हारे पांच और छह एक जैसे दिखते हैं, तो तुम्हारे योर फाइव्स एंड सिक्सेस का मतलब है मैं, मैं जो पांच बनाती हूं, मैं जो पांच लिखती हूं वो पांच और छह, ठीक है। तो क्या आएगा? Your fives and sixes look आएगा, ठीक है, लुक अलाइक, एक जैसे दिखते हैं। नेक्स्ट है politics blank a vital role in village life. Politics दिखने में तो क्या है? दिखने में तो है प्लूरल, लेकिन पॉलिटिक्स राजनीति, पॉलिटिक्स सिंगुलर होती है, उसके साथ क्या आएगा? Plays. Politics plays a vital role in my village life, sorry in village life. आगे चलते हैं। नेक्स्ट है father in law, father in laws love their son in law. ये क्या है बताओ, सही है कि गलत है? आपको सही गलत बताना है इसमें। तो fathers in law love their sons in law आएगा, इन, लोज में एस नहीं लगेगा क्योंकि दुनिया के सारे फादर इन लो अपने सन इन लो को क्या करते हैं? लव करते हैं। ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो fathers in law love their sons in law ऐसे होगा। तो ये सेंटेंस क्या है? गलत है। Please cut it with a scissor.
ए सीजर नहीं आएगा। Please cut it with scissors, with scissors. Mathematics require practice, दोनों सेंटेंस बहुत अच्छे हैं, दोनों में मैथमेटिक्स का यूज हुआ है। मैथमेटिक्स रिक्वायर प्रैक्टिस, बताओ सही है कि गलत है? ये सेंटेंस गलत है। मैथमेटिक्स रिक्वायर्स प्रैक्टिस होगा क्योंकि मैथमेटिक्स यहाँ पर एक सब्जेक्ट है। मैथमेटिक्स क्या है? सब्जेक्ट है जो कि सिंगुलर है। दिखने में तो ये प्लूरल लग रही है क्योंकि एस लगा हुआ है, लेकिन मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट है, गणित विषय। तो यहाँ पर सब्जेक्ट मीनिंग है मैथमेटिक्स का, तो क्या आएगा यहाँ? रिक्वायर्स आएगा, ठीक है। लेकिन हिज मैथमेटिक्स इज वीक, ये सेंटेंस भी गलत है। ये क्यों गलत है? हिज मैथमेटिक्स आर वीक आना चाहिए। क्यों आना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर हिज मैथमेटिक्स का मतलब उसकी गणित विषय से नहीं है, उसकी मैथमेटिक्स स्किल्स से है। तो स्किल्स क्या होता है? प्लूरल होता है, स्किल्स, हिज मैथमेटिक स्किल्स, तो his mathematics skills are weak आएगा, ठीक है। मतलब जो स्किल्स हैं वो इंप्लाइड है, हिज मैथमेटिक्स आर वीक। अगर मैथमेटिक्स का यूज सब्जेक्ट के रूप में हो तब हम उसको सब्जेक्ट के रूप में लेके इज का या फिर सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे। Radha is learning alphabets, alphabets नहीं होता है, अल्फाबेट होता है, एस नहीं लगेगा, सिंगुलर फॉर्म में यूज होगा। He is suffering from measles, measles नहीं होता है, मीजल्स होता है, ठीक है। एवरीवन लाइक्स वेजिटेबल, वेजिटेबल नहीं वेजिटेबल्स आएगा, everyone likes vegetables. There is two ways traffic here, बहुत ही अच्छा सेंटेंस। जैसे वन वे होता है वैसे ही टू वे होता है, तो टू वेज कैसे होगा? ये हाइफेनेटेड Noun है, ओके। तो two way traffic, one way traffic, ठीक है, टू वेज ट्रैफिक नहीं होगा। जैसे five star hotel, five star hotel या फाइव स्टार होटल्स, लेकिन ऐसे नहीं बोल सकते कि five, five star, five star hotel, star में एस नहीं लगेगा, okay. India can not accept the two nations theory, तो India can not accept the two nation theory आएगा, ओके। आगे चलते हैं। They left their luggages at the railway station, error find करो इसमें। तो they left their luggages, luggages जो है ये गलत है क्योंकि लगेज बैगेज ये क्या है, इनमें एस नहीं लगेगा, okay. Recently I visited Jaipur and find the sceneries, sceneries नहीं होता है, सीनरी होता है, इसका एस प्लूरल फॉर्म में ये नहीं बनेगी, scenery.
The Hindus, the Muslims, the Sikhs and the Christians are brothers, so they love one another. बहुत ही अच्छा सेंटेंस है, बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। बताओ एरर कहाँ है इस सेंटेंस में, एरर कौन से पार्ट में है बताओ? एरर है यहाँ पर, ब्रदर्स नहीं आएगा, क्योंकि जब माँ जाए भाई हो वहां पर हम ब्रदर का यूज करेंगे। लेकिन अगर कम्युनिटी बतानी हो, अब आप कहोगे कि मैम कम्युनिटी के भाई कैसे हुए, हिंदू तो अलग हो गए, मुस्लिम दूसरी कम्युनिटी के हो गए। यहाँ पर कम्युनिटी बता रहे हैं in the sense of human being, human being की कम्युनिटी बता रहे हैं, तो ह्यूमन बीइंग की कम्युनिटी के वो भाई हुए, तो यहाँ पर वो ब्रदर्स नहीं आएगा, ब्रदर्स माँ जाए भाइयों के लिए आता है। तो कम्युनिटी के भाइयों को बताने के लिए किसका यूज होगा, ब्रदरन का यूज होगा। ओके, नेक्स्ट है this is not my book, this is somebody's else. Somebody's else नहीं होता, समबडी एल्स यहां आएगा, अपोस्ट्रोफी एस एल्स में लगेगा, ना कि समबडी में। ओके, तो ये मैंने आज नाउन के कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स आपको पढ़ाए हैं। आई होप आपकी सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है या कोई क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की वीडियो आपके लिए कितनी बेनिफिशियल रही ये मुझे कमेंट करके बताना, और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं फॉर्म फिल करने को लेकर, उसके लिए आप Telegram में डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज इनको आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, आप इनको ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, और जो भी स्टूडेंट्स हैं high court LDC की तैयारी करने वाले, वहां तक वीडियोस को जरूर शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज Learn With Rajani को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।